हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Pani Ke Metre Ki Reading Kaise Check Kare. अगर आप भी दिल्ली में रहते हो और आपके घर पे पानी का मीटर लगा हुआ है तो उसे कैसे चेक करें, कितना हमको चलाना है, कैसे चेक करना है, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको एक फ़ोटो क्लिक करना है अपने पानी के मीटर का। मैंने फ़ोटो क्लिक करी है, मेरे पास फ़ोटो है, मैं दिखाता हूँ आपको। मैं व्हाट्सएप में जाता हूँ, देखिए ये रहा मेरा पानी का मीटर। अब यहाँ पे मुझे चेक कैसे करना है, इसमें देखो डिजिट लिखी है कई सारी। देखिए जो रेड डिजिट है इसको हमें कोई लेना देना नहीं है इससे। मेरा पानी का मीटर जो है ये करीबन छः महीने हुए हैं लगे हुए, छः महीने एक साल, तो मेरे पानी का मीटर यहाँ पे मेरे घर पे लगा हुआ है। तो इसमें जो रेड वाला हिस्सा है इसका हमें कोई काम नहीं है, इसे गिना नहीं जाता है। सिर्फ यहाँ पे जो ब्लैक डिजिट दिखाई दे रही है ये गिना जाएगा। यहाँ पे लिखा है ज़ीरो ज़ीरो वन फाइव टू। तो जैसे ही यहाँ पे यहाँ पे हमारी बावन की जगह तिरपन हो जाएगा तो हमारी एक रीडिंग हो जाएगी, फिर तिरपन हो जाएगा, फिर चौवन हो जाएगा, फिर पचपन हो जाएगा, ऐसे एक एक रीडिंग बढ़ती रहेगी। आपको ऐसे चेक करना है। यहाँ पे आपको रेड वाला गिनना ही नहीं है, ध्यान रखिएगा, रेड वाला कभी नहीं गिनना है। और दूसरी चीज़ है, अब बारी आती है कि कितना हमको मीटर चलाना है, यानी कि हमको कैसे करना है कि हमारा मीटर बिल आएगा कि नहीं आएगा। देखिए मैक्सिमम आप इसमें तीस से देखिए मैक्सिमम आप इसमें अट्ठाईस से तीस रीडिंग तक होने दीजिए। टोटल तो वैसे बत्तीस है, लास्ट लिमिट बत्तीस होती है, पर आप अट्ठाईस या तीस रीडिंग हो जाए, जैसे कि यहाँ पे बावन है, बावन का प्लस तीस होता है एक सौ बावन का एक सौ बयासी। अगर मेरा एक सौ बयासी रीडिंग होती है तो मेरा बिल नहीं आएगा, मुझे कोई भी बिल भरना नहीं पड़ेगा। अगर मेरा एक सौ बयासी से एक सौ नब्बे हो जाता है, एक सौ पचासी हो जाता है, एक रीडिंग भी अगर फालतू हो जाता है तो मुझे पूरा बिल भरना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, पानी फ्री तो है पर एक लिमिट होती है। मान लीजिए आपने मान लीजिए आपने तीस रीडिंग कंप्लीट कर दी और अगर एक रीडिंग या पांच रीडिंग में फालतू हो गई तो आपको पूरा बत्तीस या पैंतीस रीडिंग का बिल भरना पड़ेगा। ये नहीं कि आपको सिर्फ दो ही रीडिंग का भरना पड़ेगा कि दो एक्स्ट्रा हुई है, ऐसा नहीं है। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक करें, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करें।